नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका हमारी यूट्यूब चैनल जड़धारी क्लासेज में दोस्तों आज किस वीडियो में उत्राखन DLR 2014 का मैच्स पेपर का सेकिंड पार्ट यहां पर सॉल्व करने वाले हैं आज की वीडियो में 25 आपके सारे कुषण आपको देखने को मिल जाएंगा अभी तक उसमें 400 के लगवा कोईसन है और 2-3 दिन में उसमें काफी सारे कोईसन एड होने वाले हैं तो आप उसको जाकर जरूर यूज़ कीज़े और आप अपने टीचिंग अप्टिटूट के उसमें अच्छी तैयरी कर सकते हैं आपको बार-बार वार वीडियो देखने के जरूत नहीं पड़ेगे तो चले दोस्तों आज की वीडियो यहाँ पर शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेशन है क्वेशन नमर्वन ट्विंटिसिक्स है एक सो पच्चिस क्वेशन तक हम पहले ही डिसकस कर चुके हैं यह दि किसी संख्या के एक बटे दो भाग, एक बटे तीन भाग था एक बटे चार भाग का योग संख्या से चार अधिक है तो संख्या क्या होगी आपको पूछने बताना है कि वो संख्या क्या है अब देखें बोला क्या गया है कि संख्या का एक बटे दो भाग एक बटे तीन भाग एक बटे चार भाग का जो दिया गया, अब आपको इसको solve करना है, बड़ी आसानी से आप इसको solve कर सकते हैं, तो S का L से हम ले लेंगे, denominator का, तो यह हो गया, 12, और यह आपके पास हो गया, 6X, प्लस 4X, और प्लस 3X, इस तरीके से दोस्तों यह हो गया, तो यह हो गया, आपका 6, 4, 10, 3, 13X, तो 13X, बरा 12X है, तो 12X आपका इधर चले जाएगा, तो 13 में से 12 गया, तो X बराबर 48, तो 48 आपका आनसर आने वाला है, तो X बराबर 48, 48 कौन सा option है दोस्तों, option number D, तो यह आपका हो जाएगा, 127 की तरह बढ़ते हैं, question number 127, 96 meter लंबे एक वरगाकार plot के बदले हरीस, उतने ही छेतरफल वाला एक आयताकार plot खरीता है, यह भी आयताकार plot के लंबाई 144 मेटर है, तो चोड़ाई याद कीजिए, आपको यह बोला गया, अब देखे, यहाँ पर condition क्या बोली है, कि दोनों के छेतरफल क्या है, बराबर, उतने ही छेतरफल वाला आयताकार plot खरीता है, मतलब दोनों क चेतरफल यहाँ पर बराबर है, अब एक वर्ग है, एक स्क्वेर है, और दूसरा आपके पास आयता है, रेक्टेंगल, अब देखे, जो वर्ग है, वर्ग का चेतरफल क्या हो था, एक स्क्वेर, अरता 96 मेटर वाला लंबा है, तो वर्ग का चेतरफल हो जाए गुणा 96 into 96, बराबर किसके चेतरफल की बराबर है, जो आयत का चेतर, आयत का चेतरफल हो कर लंबाई गुणा चोड़ाई, अब लंबाई देखे 144, लेंथ इंटू बेस, लंबाई इंटू चोड़ाई, तो आप क्या बी ज्याद करना, तो आप बी आसानी से ज्याद कर सकते हैं, तो 96 into 96, बटे 144, यह 12 से कर जाएगा, 12 बराबर कि 144 और 12 आटे 96, फिर 12 का 96 से 12 आटे 96 और बी कमान हो जागे दोस्तों, 8 into 8 अर्थात, 8 अर्थात, 8 अर्थात, 64 मीटर यह होने वाला, 64 मीटर अर्थात, उप्सन नमबर C आपका अंसर होने वाला है, तो 127 का C हो जाएगा, 128 का का योगफाल 63 है, यादि उन में से एक संख्या X, दूसरी संख्या के दुग नहीं है, मतलब जो संख्या X हो दूसरी संख्या के दुग नहीं है, इसका मतलब दूसरी संख्या X की ठिक आधी है, तो हमने बोल दे भाई, पहले संख्या क्या थी यहाँ पर, पहले संख्या X और वो बोल रहा है हो 360 क्या है इन दोनों का योगा अब 360 बोला गया है तो अब आपो क्या निकालना है यहां से equation बनाने की इन में से equation क्या हो सकती इसके तो चले इसको देखते है equation क्या हो गए अगर मैं यहां से xy2 का मान निकल तो xy2 बराबर हो जाएगा 360-x और अगर मैं बात करूँ x 360-x को यहां लेता हूँ तो यह equation number second की तरह बनने वाला है और 2 यहां चले जाएगा x के बटे में 360-x आगा और 2 कगुणा उपर हो गया तो यह वाली equation यहां पर बन गई यह कौन सा है option number B आपका यह होने वाला है यह इसी परकार की equation है और equation इससे बनना possible नहीं है question number 129 है question number 139 कि 5 सब्था और 12 दिन में कितने घंटे होते हैं देखे 5 सब्था और 12 दिन यह बोल ला है तो 47 दिन यह कुल हो गए तो 47 दिन में कितने घंटे हैं 12 का गुणा कर लिजे जो भी होगा वो answer निकल जाएगा और इसका answer आ रहा है 1128 घंटे अर्थाथ ए option इसका answer आ जाएगा question number 139 है कि असो के बाग का परिमाप 40 मिटर है यदि बाग की चोड़ाई उसकी लंबाई की दो बटे तीन गुनी है तो बाग की लंबाई ग्यात करनी है अब यहां पर परिमाप दे रहा है यह एक आयताकार बाग है जिसमें लंबाई और चोड़ाई है अशो के परिमाप इतना है अब देखे आयत का जो परिमाप होता है दोस्तों वो होता है बस दो लंबाई धन चोड़ाई और परिमाप कितना है दोस्तों 40 मीटर है तो 40 मीटर दे रहा है अब यह दि बाग की लंबाई यह दि बाग की चोड़ाई अर्था जो B है B क्या है 2 by 3 L वो दे रहा है इतना दे रहा है तो B की जगा हमने 2 by 3 L रख देना तो चले पहले दो से इसको काड़ लेते हैं क्योंकि लंबाई प्लस चोड़ाई का योग कितना हो जाएगा 20 अब हमने B की जगा क्या रख देना है 2 बटे 3 L तो L प्लस B की जगा हो जाएगा 2 बटे 3 L और बराबर 20 तो 3 और 2 5 तो 5 L by 3 हो जाएगे तो 5 L by 3 बराबर 20 हमें क्या निकलना है दोस्तों लंबाई गयात करनी है तो लंबाई तो 5 L बराबर हो जाएगा 60 20 तिया 60 और इस तरह से L बराबर हो जाएगा 60 बटे 12 अर्थाथ 12 पंजे 60 तो 12 मीटर आपका अंसर आने वाला है तो इसका मलब 130 का यहां पर B option हो चुका है तो चले next question की तरह बढ़ते है question number 131 कि 7 का वह छोटे सो चोटा गुणा क्या है जो चार बारा सोला से भाग देने पर सेज 3 बचे अब देखिए इस तरह की question का सबसे आसन तरीका है आप इसके option ही चक कर लेजें पर साथ का सबसे छोटा गुणा जिसमें पहले साथ का भाग किस में जाता है तो 1441 और आर्था 149 और 147 में साथ का भाग साथ साथ उन पचास में जाता है लेकिन अगर आप इनका भाग देंगे तो सेज 3 नहीं बचेगा 147 भी साथ का गुणा जै तो इन तीनों का भाग क्या है अगर आप इसमें देंगे तो हर कंडिशन में 3 दिन सेज बचने वाला है सबसे आसन तरीका यही है 48 पलस 3 अगर आप करते हैं तो 48 पलस 3 तो भाई कितना होता है 41 होता है तो साथ का भाग जाता है फिर 48 गुणा दो कर लेजी तो 48 गुणा 2 कितना हो जाएगा 96 हो जाएगा डबल गुणा करना पड़ेगे ना क्योंकि भई इसका जो LCMA वो 48 है 48 में इसका इसका तीनों का भाग जाता है अब 6 अगर 3 बचारें तो प्लस 3 करना पड़ेगा तो उसमें 7 का भाग जाने रहा है 48 गुणा 2 कर दा है 96 तो 96 प्लस 3 अर्थात ये कितना हो जाएगा तो 99 99 में इसका भाग नहीं जाता है फिर आपको 3 करके करना है 48 गुणा 3 तो 48 गुणा 3 और जब आप प्लस 3 करेंगे तो 3 अटा 24, 144 प्लस 3 147 तो ये ही ओप्सन इसका आने वाला है और 147 में अगर आप भाग दिंगे तो 3 तीन आने वाला है लेकिन सबसे बढ़िया मैं बताओं आपको कि ये ओप्सन से ही हो जाते हैं इस तरीके क्वेसन सबसे आसान क्वेसन नमर 132 है कि एक फलों की बड़ी टकर में बड़ी टौकरी होगी वसे इसके एक संत्रे या केले होने की परागता और अगर वो केला हो तो ले कितने हैं दोस्तों 5 है तो 5 बड़ी 10 से हो जाएगी केले की परागता अब वो बोला कि इसके संत्रे या केले होने की प्राइकता थो या का मला भी जोड़ा आपको कर देना है तो 5 और 3, 8 बटे 10 तो 2, 4, 8, 2, 5, 10 काट के आपका हो गए 4 बटे 5 अगर वो पूछा हो कि संत्रे और केले होने की प्राइकता क्या होगी तो फिर आपको क्या करना था तीन बटे 10 गुणा, 5 बटे 10 गुणा कर देना था आपको फिर 5, 15, 10 गुणा के 100 हो जाना था उसको तो या और और में अंतर के ओल क्या है या का मतलब जोड़ है और का मतलब गुणा है क्वेशन नमर 133 है कि एक बटे दो धन, एक बटे दो धन, एक बटे दो धन का मान क्या होगा तो भाई ये सिधा जोड़ हो रहा है simple question एक एक दो एक तीन तो तीन बटे दो आपका answer हो जाएगा question number 134 है कि यदि कक्छा के पंदरा लड़कों की ओसत आयू 11 वर्स है और यदि नो वर्स के पंच लड़के कक्छा में और समलित हो जाएं तो उनकी ओसत आयू अब क्या होगे अब दीके ओसत का मतला क्या होता कुल जोड़ बटे कितने संक्या है कुल बच्चों की उमर कितनी है, बटे कुल बच्चे है कितने पंद्रा लड़कों की ओसत आये 11 वर्स है, इसका मतला कुल एज कितनी हुई ये पंद्रा गुणा 11 आपके पास कुल एज हो जाएगी और ये नो वर्स के 5 लड़के ओर डाल दिये तो अर्थाद 5 गुणा 9 और कुल बच्चे कितने हुए पहले पंद्रा लड़के थे हैं और फिर आपके 5 लड़के हो रहा है तो पंद्रा पंजे, पंद्रा और पंच 20 लड़के तो जो ये ओसत आएगा, ये ही क्या है नया ओसत हो जाएगा तो इसको आप सॉल्ब करेंगे तो पंद्रा 11 आपके पास हो जाएगा 165 और प्लस 5 नमा 45 और बटे 20 तो 165 और प्लस 45 आपका कितना हो जाएगा 5 5 10 6 4 10 रिक 11 और 1 और एक 2 बटे 20 तो यह हो गया दो का 10 दसमलब 5 वर्ष ठीक है तो यह option हो गया इसका option number C आपका answer सही आ गया question number 134 और 135 कि 1-27b cube का मान क्या होगा अब देखिए यह क्या है AQ-B cube वाले यहां पर formula लग रहा है और इसी को आपको यहां पर solve करना है तो आप AQ-B cube यह कैसे बनेगा सहसे पहले AQ-B cube का formula आपको देख लेते हैं AQ-B cube बराबर होता है इसका आपको इस तरीक से लिखना तो कितना हो जाएगा तो A-B कैसे लिखेंगे A-B का मतलब है 1-3P into A square A square का मतलब है 1 B square B का मतलब कितना है 3P तो 3P का square अथद 9P का square plus A B plus A B का मतलब 3P गुणा 1 तो 3P होने वाला है तो देखें 3P वाला option कौन सा है तो यहां पर 30 हो रहा है 30 है by mistake हो गया तो 1-3P 1 plus 9P square plus 3P तो यह option इसका होने वाला है यह 30 नहीं यह 3 है आपर ठेक है तो A option इसका सई होने वाला है तो चलिए question number 136 की तरह बढ़ते हैं कि कोई rail गारी एक खंबे को 15 second में 100 मीटर लंबी एक platform को 25 second में पार करती है तो rail गारी की लंबाई की आतकर नहीं है अर्थात लंबे उसमें खंबे के लंबाई उपर के और हो गए चोड़ाई बोले तो जहां से train पार करेगी तो उसकी क्या है जो चोड़ाई हो ना के बराबर है तो train के बराबर की ही लंबाई ताय करती है अब वो क्या बोला है उसने और उसके लाप से हम question करते हैं कि कोई rail गारी एक खंबे को 15 second में पार करती है तो formula आपके बाँ है simple सा x is equal to b t rail गारी की हमें लंबाई गयात के नहीं rail गारी की लंबाई x है हम मान लेते है एकस ही उसको मान लेते हमें पता नहीं है भी भी दोनों में common है तो इससे काम हो जाएगा एकस प्लस सो एकस ट्रेन की लंबाई प्लस सो प्लेटफोर्म की बराबर भी गुणा 25 अब आप क्या करेंगे जिस तरीक से आप जोड़ करें एकस का मान यहां रखो जाए जो भी करना चाहे आप वैसा कर सकते हैं मैं direct क्या है इसमें भाग देता हूं इस एकस बराबर भी गुणा 15 तो भी से भी कट गया दोस्तों 5 3 15 5 25 तो इस तरीके से मेरा यह हो चुका है त तो 3 X प्लस होतियां 300 और बराबर यह हो जाएगा 5 X ठीक है तो 5 X 3 X उदर चले जाएगा तो माइनस 3 X तो 2 X बराबर हो जाएगा 300 और X बराबर 300 बाई 2 तो 150 तो यहां पर यह आंसर आने वाला है option number B आपका होने वाला है सही तो 150 मीटर आपका आंसर आ चुका है तो चले 137 उनकी तरह बढ़ते हैं कि निमने में संब्ध ग्यात कीजे तो निमने में कौन सा संब्ध है तो भाई संब्ध आपके पास है कि 1 km आपके पास होता है 100 dm अर्थात A option आपका सही है तो यह वाला संब्ध सही है रहवात जो 1 hectometer है वो 0.1 km के बराबर होता है और जो 1 dm है वो निम्याट 100 है 100 mm के बराबर होता है रहवात 1 km, 10 hectometer के बराबर होता है और 1 hectometer आपके पास 100 मेटर के बराबर होता है इनको हे आप नोट कर सकते हैं 138 की बात करते है कि B hopeless A छित्र आपके पास दे रखा है समूचा दे रखा है,いきます बी – अ है का मतलब अका होताऊत दोस्तों B-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A E और F तो जो E और F वाला option है यही आपका सही होने वाला तो E और F option कौन सा है option number 1 आपके पास है तो 138 question आपका सही होने वाला है 138 का E option आपका सही होने वाला है तो चले next question की तरफ बढ़ते हैं question number 139 है थोड़ा से उपर का लेते question को कि दिये गए ओ विर्त का केंदर है यहीं ओ एम बराबर स्क्वेर 25 माइनस लंब का स्क्वेर चार्च को 16 तो 25 माइनस 16 नो और यह हो जाएगा 3 तो यह हो जाएगा A M बराबर 3 तो 3 यह है क्योंकि लंब है तो जितनी दूरी यह है उतनी दूरी क्या है M B है तो 3 प्लस 3 हो जाएगी 6 cm तो आर्थात C option इसका सही होने वाला है Question number 140 है कि किसी त्रिभुज के कौन 2 अनुपात 3 अनुपात 5 के अनुपात में है तो प्रते कौन का मान ग्याद कीजिए अब देखें सिद्धिस बाद है त्रिभुज के 3 कौन का योग हो था 180 अनुपात यह दे रखें तो 3 2 5 और 5 10 जो अनुपात है चले 10 x मान लेते बराब पादुनी 36 फिर 3 अठार तियां 54 और अठार पंज नभे तो 36 54 और नभे यह उप्सन इसका सही होने वाला है Question number 141 का है कि स्याम ने एक पुराने cycle 136 में बेच कर 15% हान निपाई वहाँ उसे कितने बेचता है कि उसे 15% का लाब होता है ठीक है 15% यह बचता था कितना वो यह तो लाब के बारे में यह बात कर रहा है अब देखे इस तरीकी से question कैसे करते हैं बड़ी आसाने से आप करेंगे कि स्याम ने पुराने cycle 136 में बेच कर 15% के हान निपाई मलब जब उसको 136 में उसने बेचे तो 15% के हान निपाई अगर यह बोले 15% के हान निका है कि 85 जो percent है वो किसके बराबर है 136 परसंट के बराबर तो यहां से 1% हम निकाल सकते हैं 136 बटे 85 हमें कितना परसंट से 15% का लाब 15% का लाब का होगा जब 100 रूपए की वस्तु का 15 मलब 115 रुपए में बेचेंगे अर्थात 100 रुपए की वस्त को 100% की वस्त को 115% बेचेंगे तो उसको आप बोलेंगे 15% कर लाब तो आप को क्या निकालना है 115% अर्थात गुणा आपको कर देना है 115 का तो 85 और इधर हो जाएगा आपका 115 बोले तो 115 अब आप इसको solve कर लेंगे आप इसको solve बड़े आसाने साफ कर लेंगे वैस 5 का भाग दे देते हैं इसमें ठीक है तो 5 इकम 5 पंदूनी 10 और एक पांस तियां 15 और यहां से होगे तो 5 इकम 5 शत्रा पंजे पिचासी सत्रा का भाग इसमें दे दीजे तो सत्रा और नो हाँ आठ सत्रा चपन तो सत्रा आठा 136 और अब यह हो गया आठतियां 24 का चार हासिल पाई दो अरदूनी 16 दो अठार 18 आपका answer हो गया अर्था बी option आपका सही होने वाला है तो चलिए next question की तरह बढ़ते हैं question number 142 कि यह 8 ब्यक्ति किसी काम को 10 दिन में पूरा करते हैं अब देखे 8 ब्यक्ति क्या कर रहे हैं 10 दिन में किसी काम को पूरा करते हैं तो 10 ब्यक्ति कितने दिन में उस काम को पूरा करेंगे तो भाई दिन आपने निकालने हैं तो यह हो जाएगा 8 गुणा 10 बटे 10 तो 10 से 10 हो गए ब और Y मिलकर इतन रुपे पाते हैं Y और Z मिलकर 9500 रुपे पाते हैं और Z और X मिलकर 8500 रुपे पाते हैं तो Y का हिस्सा कितना है अब देखे, question क्या बोला गया है कि X प्लस Y बरावर कितना है दोस्तों 70000 है और Y प्लस Z बरावर है 9500 है और दूसरा है z plus x z plus x बराबर है 8500 अब आप क्या करेंगे आपको क्या वाई का निकालना है अब देखें परतेक संख्या परतेक जो द्यक्ति है वो दो बारा आ रहा है x यहां पर आ रहा है y एक यहां रहा है z एक यहां रहा है तो अगर मैं क्या कर दो yy को जोड़ों 2y हो जाएक और फिर घटा देंगे हम क्या करेंगे x plus y में y plus z जोड़ देंगे अर्थाथ x plus y plus y plus z और उसमें से घटा देंगे z और x को अर्थाथ minus z minus x तो इसका मलब 1x से 1x कट गया 1z से 1z करते दिए 2y बचा तो 2y का मान क्या हो गया कि इसका और इसका जोड़ों और उसमें से ये घटा दिया तो 550 से 500 गटाया तो 1000 बच्गा और 1000 में 1400 जोड़ दिया तो 7400 में आगर आप 1000 जोड़ दोंगे तो 8400 हो गया तो 2y बराबर हो गया दोस्तों 8400 तो y का मान कितना हो जाएगा तो 2 4k 8, 2 2 4 और 0 तो बैयाली सो आपका अंसर होगा ऑप्शन नमर बी आपका सही अंसर होने वाला है नेक्स्ट पॉर्शन की तरह बढ़ते हैं 144 की 270 और 405 का लगुतम समापुर्तिया तथा महतम समापुर्तिया का अनुपात ग्याद करना है तो सिदिश बात है LCM और SCF आसान है यह इसको आप SCF निकाल दे तो 270 गवाग 450 तो 135 उसका SCF हो रहा है तो इनका अनुपात हो रहा है 6 अनुपात एक ठीक है आसन कोईसन है इसको करने की जरूतनिया पर question number 145 है कि राम और गोपाल के पैसो का अनुपात 7 अनुपात 17 है और गोपाल और कृष्ण के पैसो का अनुपात 17 है इनका भी वही है तो यदि राम के पास 490 है तो कृष्ण के पास क्या होगा अब देखें यहाँ पर 2 अनुपात है और 2 अनुपात एक ही अनुपात में इ तो यह आपको देर का समानुपाद तो पहला अनुपाद है साथ अनुपाद सत्रा और दूसरा है एक सेकंड ये चोधा लिख दिया गया है साथ और सत्रा हमने राम गोपाल और गोपाल और कृष्न तीनों का अनुपाद ग्याद करना है तो दू अनुपाद ये हैं और दूस लेंगे 17 17 को जाएगा 289 तो यह तीनों का अनुपात है आप यहां पर क्या बोला गए राम राम मरत फोटीनाइन जो रिज्व है वह कि बराबर है राम का जो अनुपात है दोस्तों अर्था राम के पास 400 नबबे रुपय थे फोटीन नाइन रेश्यों का मतलब 49 रेश्य का मतलब क्या है 490 है तो एक रेश्यो का मतलब यहाँ पर हो जाएगा 10 59 गुणा 10 490 हमें क्या निकालना है क्रिश्ण क्रिश्ण कहा है 290 रेश्यो वाला तो 290 में आप क्या करतेंगे 10 का गुणा करतेंगे 2890 आने वाला है तो चले आप नेक्स्ट वेश्ण की तरह बढ़ते हैं क्वेश्ण नमबर 146 की 100 1000 का 10 परसेंट वार्षिक चक्रिवर्दी ब्याज की दर से कितने वर्ष में मिसर धन 1210 हो जाएगा अब मिसर धन क्या होता दोस्तों मूल धन हुआ है आपके पास फॉर्मला चाहें से तो यह हो जाएगा सो गुणा टी बराबर 210 तो तो यहां से आप T का मान निकाल देंगे एक सेकेंड तो उपर निचे हो गए थे स्क्रियन 200 कितना हो गए था दोस्तों यहां पर देख लेते हैं कि 100 गुणा T बराबर होता 210 तो टी बराबर कितना हो जाए 210 बर्टे अर्था दोस्तों एक वर्ष अब दोस्तों एक वर्ष तो यहां पर ऑप्सन है यह नहीं तो उसके जो सबसे निकट है वो दो वर्ष है तो भी ऑप्सन ही इसका सही होने वाला है तो चले क्वेशन नमबर 47 की तरह बढ़ते हैं कि यह अर्थ यूडियाइन यूञन यूजिणा उसको चोड़े हो और सब मिल के सब मिल के वह को निकलना है तो देखे क्या जाए एक दो तीन चार वर्ष यहां तक है तो वह आपके पास अच्छ ये पिर पांच रोंक इसको फोर होलनी और देदा है तो फिर आपकर कल आप जोppy ना को म시면 फिर थी मैं कोई नहीं किardonायी है टो यह ओ जाएगा तरीके से हो जाएगा जर्च एक और फिर Y और Z में तीन चार यहां ही नहीं, तो इसके मिलब यहां बे कोई कॉमन नहीं था, 148 का है, यहां यहां पर यहां पर 5 है, और N का मान यहां पर 2 है, अब हमें N की पावर M करना है, N की पावर M, अर्थाद 2 की पावर 5, तो 2 की पावर 5 कितना हो जाएंगे दोस्तों, 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 2 गुणा 2, अर्थाद 32, तो D ओप्षन, Q1, 148, यदि X प्लस Y परावर 10 है, X Y परावर 21 है, तो X Q प्लस Y क्यूब का मान आपको ज्याद करना है, अब देखिए, इस वो आप कैसे करेंगे, X Q प्लस Y क्यूब का फॉर्मूला मैंने पर, अचा वो माइनस में था न, तो प्लस में आपको बता देते हैं, X प्लस Y, ठीक है, तो X प्लस Y यह हो गया, और जो X Q प्लस Y की तो X प्लस Y, इंटू, X स्क्वेर माइनस Y स्क्वेर, और प्लस X Y, X स्क्वेर माइनस X Y और प्लस Y स्क्वेर यह आपका फॉर्मूला होता है, उसमें, यहां पर देखो, अगर प्लस वाला तो प्लस है, और अगर माइनस वाला तो यहां प्लस होता है, तो X Q प्लस Y क्यूब है, X स्क्वेर माइनस X आपको X plus Y दे रहा है 10, X Y आपको 21 दे रहा है, लेकिन आपको क्या चाहिए X square plus Y square अभी नहीं पता है आपको, ठीक है, अगर मैं ये बोलूं कि भाई X cube plus Y cube, X plus Y 10 हो गया, और X square plus Y square अपने जगण ठीक है, इसको मैं इधर कर दिया, और minus X Y हो गया 21, लेकिन X square plus Y square हमें नहीं प X square plus Y square, तो X square plus Y square दोस्तों हो जाएगा, X plus Y का whole square minus 2XY, तो X plus Y कि तना है, 10, तो 10 का square हो जागा 100, और minus 2XY, और X Y का मान है 21, तो 2XY का मान है 21, तो X square plus Y square का मान हो गए दोस्तों, 22, 100 minus 22, अर्थात 58, तो X square plus Y square का मान हो गए 58, अर्थात यहां से 58 लिख सकते हैं, तो 10 58 और माइनस 21 तो 10 गुणा 58 माइनस 21 कितना हो जाए आट में से यह गया आपके पास साथ हो गया पांच में लोगे तीन तो 37 तो 370 यह आपका अंसर होने वाला है अर्थात आप्सान नमबर कौन सा यह आपका अंसर होने वाला है क्वेशन नमबर 150 कि 6 की पावर 2 by 5 इंटू 6 की पावर 3 by 5 का मान ज्याद करना है तो तो तूंकि पावर आपके पास पूरे के पूरे 50 क्वेशन आसा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक किजिए और अपने अधिक स्यादी कि दोस्तों कि उस वीडियो डाउनलोड कीजिए उसमें आपको टीचिंग अप्डियो के काफी सारे कोशन मिल जाएंगे और उसके आप आची से तयार कर सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही मिलते एक नई इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत ध आप